नमस्कार जी नमस्कार अपना शुब नम बताएं सर धर्म सिंग जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका बताईए क्या समस्य है हकीम साब आपकी आवाज सुन रहे हैं जी सब्सक्राथ अच्छा चैनल रहे जो लड़केु को सब्सक्राइब कि दोनों की उमर बता है कि दोनों की उमरें सब्सक्राइब करते हैं जिस बच्ची को नहीं बनती उसका इलाज पहले बताना जरूरी हो सकता है कॉल कर जाए जिए और यही सब जो उसके जात में बताता हूं यह सब यूट्यूब पर मिल सकते जिए जिए देखिए एक दवा है जो मैंने जितने लोगों को भी बताया जिए उन सब की उमीद पूरी हुई अरे वह और मेरा काम है सच्चा मश्वरा देना फिर रह जाता है आपका और आपके रब का मामला नुस्खा में बता रहा हूं इमानदारी से मेरी जिम्मेदारी कुछ निए जो भी मैं दवाएं बताता हूं जिम्मेदारी से बताता हूं इमानदारी से बताता हूं और फाइदा मैं नहीं बेचता मैं तो आपको मशवरा देता हूं जी मशवरा देकर दौाएं कमाते हैं ह तो अब आप अपने रब से मांगिए देखिए असगंद, असवागंदा हिंदी में कहते हैं, हम लोग कहते हैं असगंद नागोरी, फिर डंडी यह होती हैं, इतनी बड़ी बड़ी, और नागोरी वाले लेंगे तो बहुत फायदे मंद हैं, नागोर वाला, पिली पिली आप तक्रीबन ले लीज्ए गिराओं असवागंदा हिंदी में कहते हैं असगंद नागोरी, हम लोग अपनी ason我也 जी दिवान में कहते यह और कलांजी कलांजी और अशवागंदा नागोरी क्लांजी कितने लेनी हैं, अशवागंदा सो ग्राम लेनी हैं सो ग्राम कल STEM नहीं सकता इनका पाउर और फिर आपसे मिक्स कर दें ठीक है और इसकी दो छुटकी यह चुटकी जितना भी आता है इसमें दो छुटकी रात को सोते वक्त वो बच्चा और बच्ची दोनो यह लड़का भी और लड़की बती और बतनी दोनों खाके सोएं ऐसी पानी से ले ल हैं जी और लिगा आ लिखन ने देता इन सब इम्रास के अलावा बहुत सी मारी हैं को आपकी सो Ó जो हो आपकी यूरिनली से मुतालिक हो और घरबहाशी से मुतालिक हो इंक बीमारियाँ को लेती हैं यानि हमल तो रह जाता है लेकिन वो दिल नहीं बन पादा सबसे पहले बनने वाला पाड़ जो है वो दिल है और दिल अगर साथ ना दे जान निकल जाती है तो उस वक्त जब बच्ची हमल में हमल हो जाए और दिल भी बन जाए फिर आगे की मश्वरा आप हमसे जरू भी ऑन-लाइन रहती है दिन में तो रहती है रात में भी हमारी मदद आपको पहुंच सकती है चोबिस कंटे दॉक्टर से रहते हैं हमारे लाईव पर तो पिर आएगी मदद करते रहेंगे यह पिर आप लगातार खाती रहे अगर आपका हमल रह जाए दिल बन जाए तो आप अपने शोहर को बंद करा दे आप खाते रहें अच्छा ठीक है और ऐसे वो लोग जिनको अलाद नहीं होती है जी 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 वो भी बहुत जादा है और अल्ला का बड़ा करभ है मैंने जिसको भी नुसका बताया अल्ला ने उसको काम्याब किया आप भी कोशिश करे यकीन करें और अपने रब से मदद मांगें मैंने आपको नुसका बताया अब आपकी और आपके रब की का मामला है आपको फाइदा हो नहो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं जी अश्व गंधा नागौरी सागराम लेनी है और कलॉन जी सागराम लेनी है दोनों का पाउडर ब को सोने से पहले दो दो चुट Murphy के साथ भी ले सकते है जूस के साथ ूसके साथ भी ले सकते हैं और यह उसके बाद में जब हमल ठेर जाता है गर भौति हो जाती है और बिल बेंग पयultsे को घुठ और पुत्रवदू, बहु को कहें, वो इसको लेती रहें। उसका बहुत आसान है। देखिए, पपीते का पत्ता और पपीते का पत्ता सौफ और आपका धनिया और कल्मी शौरा। एक किराम सुबा, एक किराम शाम तकरीबन एक कैपसूल बड़ा खालिया करें। कड़वा लगे तो कैपसूल में भला है, कैपसूल भी मिलते हैं मार्केट में। और यह इस्तेमाल करना शुरू करें। पहले एक खाया करना, फिर कम फायदा हो तो दो टाइम कर दे। कोई भी सखील की जानक है। और इससे इनके बच्चे को फायदा होना मुम्किन है। जैसे के P नाम से कैपसूल थी है, तो क्या इसके लिए भी कोई खास दवाई बनाई हुई है, कोई कैपसूल बनाई हुई है, उसका नाम बताना चाहेंगे। पीकेर ही है, लेकिन मेरी आदत यह है कि मैं घरे लिन उसका बताता हूं। अगर किसी दवा से फाइदा नहों तो पी के ले सकते हैं ये फिशर, बावसीर, एसिडिटी, कब्स, लिवर प्राबलम या दवाओं के लुक्सानात, किड्नी प्राबलम या किसी की किड्नी की गंगी बढ़ जाती है तो इन सब के लिए बहुत अच्छी दवा है आप ले सकत स्itel प्रागत है, हलों, जी यून्मी साब, आपका बहुत स्वागत है, दिल से इस्तिकबाल, वेस्ट पंगल से आप बोल रहे हैं हमें बताया गया, हकीम साभ आपकी आवास सुन रहे हैं, आप फरमाएं एक्षालों, मेरे हकान हमारे घुटनें में गुटने में, घुटने कि ये बात है और आप नीचे मत बैखें कामा कि इस्केमाल करें निमाज चेयर में पढ़ें टेवल चेयर में खाएं और एकसर साइज उन्हें ने बता है एकसर साइज हमने दो तीन महें ना किया कोई फाइदा नहीं आए नवादियत हम खाएं वह उसी तरह से नी बान के अप कोई बीमारी तो नहीं सत्तर साल होगी है माशाला और कोई बीमारी है डाइबिटीज या ब्लेड पेशर ने ब्लेड पेशर लाफ़ादा नहीं यूरिक एसिड बड़ जासा है ठीक हाँ यूनिस साहब आपको खुब उमर दरास करे सिहत के साथ और दुनिया और आखरत में कामियाप करे हम सबको और देखिए आपके ये बीमारी इंशाला जितनी आपकी उमर है तकरीबर इतना फाइदा आपको मुमकिन है अच्छा सेविंटी पॉसेंट इनको फाइदा मुमकिन है और कमोबिश जी और इसके लिए आप अगर बाकाइदा अपनी रिपोर्ट शेय बहुत अच्छा है और नहीं कर सकते तो कहीं हमारा जो हमारे द्वाखाने है जी द्यहरबल नाम से जहां जहां है वहां आप कांटेक्ट कर सकते वो भी नहीं कर सकते तो मैं घरे लिए उसका बताता हूं जी वो इस्तमाल करें खुब अल्ला से मदद मागें और मुझे अमी सुरंजान शीरी अजगन नागोरी अलसी और कलोंजी खुब बारिक पाउडर बनाए बिल्कुल पिसी भी मतला ये आप उसे खरी दिये और घर में लाके पाउडर बनाएए और इसको दो चुटकी दीए चुटकी है हमारी ऐसी दो चुटकी जितना भी इसमें आए आप सु के साथ आप लें खुब अल्ला से मदद मागें मेरे लिए भी दूआ करें कि मैं अल्ला मुझे भी कामियाब करें कि मैं लोगों की खिदमत करता रहूं जब तक जिंदगी रहा और आपका ठीक होना मुम्किन है सुरंजान शीरी अजगन नागोरी जी अलसी और कलोंजी और पिसमाइ दू चीज़ाएं और दूची और चीज़ान ऑडर बना लें जो वैसी हैं मिक्स कर कर दें और यह तो यह इस्तेमौन करें आप दो 2 रिट्टुटकी याँनि तखरीबर एक गिराम होता ड़ी उसस्तमाल करना शुरू करें लेकिन यह दवाई आपके मर्स की दवाई है अभी तक आप दर्द की दवाई खा रहे हैं जी जुरूत पढ़ने पर वो भी खा सकते हैं ये च्छे साथ आठ दिन बाद आपको हलका सा फाइदा शुरू करेगी उमकिन है थोड़ा सा दर्द तो चार दिन के लिए बढ़ जाए जी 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 या पराना ने क्योंकि ये दवा का निकालने के लिए अपनी जगा से धका देती है किसी की पिंडली के आ vibrer के kinky कमर तक आ यह और अगर ये तगर होने लगा जा होने लगा तो समझ लिए दवा का म कर रही है कुछ लोगों को दर्द बढ़ग जाता है धो फीसिद लोगों को को मुतवाटिर लेंगे उतना फाय्दार, आसानी से मुमकन है, विरेंद्र जी नमस्कार रॉ हलो नमस्ते हो पहुत है क्षभी स्वाग्त है विरेंद्र जी कहां से बोलने के सार्ट सुम्रेंदेर भाध्य estás so एकिन है क्हां से का भी सुमूले मिद्हेज सरी पंगल इंफेक्शन है मद्धे प्रदेश में अच्छा तो अभी आपके बारे में बात चलेजी के जिन लोगों को फंगल इंफेक्शन हो एलर्जी हो इसकिन एलर्जी खुजली हो और बहुत सारे इसकिन के इम्रास के लिए अलसी आप लीजे दो डाइसो ग्राम खरीद लिए सस्ती चीज़ है विस मुबारिक पॉडर बनाने ते उसे रखिया आप एक डिब्बे में करके बंद करके और सुबह आपने हर मूब ले सकते हैं खाने के बाद भी ले सकते हैं एक चमच बारके निकालें तगरीबन चार पाश गिराम छे गिराम इसमें एक चुटकी सोडा खाने का डालें और यह आप खालें बुरा नहीं लगता जायकेदार लगता है जिनको शक्कर नहीं यह शुगर भी मिला सकते हैं इसमें और पानी पी लें थंडा या गरम जैसा भी आप पसंद करें दिन बहुत ज़्यादा है तो दो खुराक ले दिन में और कम है तो यह खुराक में ही आपको फा मैंने अपनी तैजर्बे में देखा कि हर तरह का बेशतर मर्जों में इस नुसके ने लोगों को फाइदा पहुंचा है अब भी कोशिश करिए बहुत मुझरब नुसका है आपके आप अपने रब से खुब मदद भी मागिए अपनी वालदा जिंदा है तो उनसे दूआ करव ये वालिद है तो जो भी बुज़र्ग है उनको खुश करिए अगर नाराज है तो उनको राजी करिए इंशालला आपका मज़ ठीक होने लाएट सुलिमान साब नमस्का राधा बहुत-बहुत स्वागत है आपका आप मेरे हम नाम है माशाला जी असलाम अलेकों खुशी ही वाद है आपसे बात हो रही है आज जी फर्माईजार क्या प्राब्लम है? मेरे कमर दर्द में काफी अरसे से परिशानी थी मैंने बात की थे आपके तो काफी आराम है भी 60-65% तो आराम है कमा दर्स से लेकर मतलब घुटनों तक और पैरों तक काफी धकलिफ रहते दी तो अभी तो मैंने दो महीने दवा खाई है मुझे 65% आराम है तो अभी आगे क्या मामूल रहना है और बहुत सारी चीजों से उन् जिनको आपने छोड़ा यह मैनद करने से रूका था और बैठे रहने से एक ही जगा पर बहुत सारी चीजों से ऐसे हैं आपकी उम्र कितनी है यह मेरी उमर 36 चिक जी बहुत कम उमर मैं और बहुत कम उमर भी नहीं है उम्र क्या एक हिस्सा तो जीच्च जुके होते जब 35 सा क्योंकि उम्र का एवरेज हमारा बहुत कम हो गया साथ से पैसेट है एवरेज उम्र हमारे इंदुस्तान की तो आदी जिन्दगी हम जी चुके हो गया बरहाल अल्ला आपको हमेशा सेहत मत ठाइए और अभी आपको अल्ला तेजी से फायदा दे रहा है शायद एक माह और लगे या कमो बेश उसमें आपका ठीक होना मुम्किन है अभी थोड़ी एतियात कर ले तो बेहतर है हिबसे माता कर दो मतलब हिफाज़ती तोर पर आप इसको करें तो बहुत अच्छा है वर अधर नहीं उठाना कुछ दिन तक जी और अक्सर हम बजन उठाने में या कोई बच्चे लोग होते हैं एक्सरसाइज करने के लिए अपने इस्ताज से ज्यादा बजन उठा जेते हैं अपने बजूद से ज्यादा उससे कावर में तकलिफ आ जाती है या कहीं भी कुछ है और आप उसे नस्के को लेते रही है इंशालला मुझे अमीद है कि आपको फाइदा मुम्किन है